जय हिंद, welcome to VijayPath education Palampur. आप सभी का Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए एक आंसर की के साथ आपके सामने जुड़ चुका हूं। जल्दी से सभी वीडियो को एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिए। आज RMS का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया गया राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का। सो एंट्रेंस टेस्ट जो है ये कंडक्ट करवाया जाता है Army Education के द्वारा। ढाई घंटे का आपका एग्जाम रहता है। सिक्स्थ क्लास के लिए ये आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था जनरल ऑफ Army Education के द्वारा। सीईटी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट इनका 2023 का बिल्कुल अपडेटेड जो है वो आज इनका एग्जाम हुआ था और ढाई घंटे का इनका एग्जाम टोटल ये रहता है। क्लास सिक्स्थ के लिए एग्जाम इनका रहा था। तो आप देख सकते हैं टोटल 200 अंक का क्वेश्चन इनका जो है वो पूछा जाता है, जिसमें इंग्लिश 50 नंबर की, जीके 50 का, रीजनिंग 50 की और मैथ 50 का। तो अभी हम बिल्कुल लेटेस्ट, बिल्कुल जल्दी से जल्दी जो है वो जीके की आंसर की जो है वो आपके सामने डिस्कस करने जा रहे हैं। तो एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिए और जिन्होंने भी अपना आज RMS का एग्जाम दिया है क्लास सिक्स्थ के लिए, एक बार आंसर आप ज़रूर चेक करें। और उसके साथ साथ अगर आप किसी भी अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप हायर Education के लिए ही अगर आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप क्वेश्चन का एक बार लेवल ज़रूर चेक कीजिए कि अगर छोटे बच्चों के अगर आपने 50 क्वेश्चन है तो लगभग आपके 47 से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए अगर आप किसी हायर Education की तैयारी कर रहे हैं। तो एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिए आप इस वीडियो को। तो सेट ए को, सीरीज ए को हम जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं, तो एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिए। जीके का सेक्शन बिल्कुल इजी जो है वो पूछा जाता है RMS के एग्जाम में। आप समझ सकते हैं कि छोटे बच्चों का ये पेपर है, लेकिन फिर भी आप अपने अकॉर्डिंग भी इसको जो है वो चेक कर सकते हैं। देखिए जीके का सेक्शन में सबसे पहला क्वेश्चन था 51 क्वेश्चन, सीरीज ए को डिस्कस कर रहे हैं, चेक जरूर कर लीजिए। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? तो देखिए वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक का नाम क्या है? बिल गेट्स। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन 52, दुनिया की सबसे बड़ी नदी, तो दुनिया की बड़ी नदी कौन सी है? देखिए नील नदी है। सिंपल सा क्वेश्चन ये आपसे पूछा गया था, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, विश्व में कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादक देश, सबसे बड़ा कॉफी का उत्पादक देश, यानी कि सबसे ज्यादा कॉफी कहाँ पे उगाई जाती है? तो वो कहाँ पे है? ब्राजील में उगाई जाती है, ब्राजील में। अगर इंडिया की बात करें तो कर्नाटक में सबसे ज्यादा कॉफी होती है। नेक्स्ट, कौन सी भारत की अनुसूचित भाषा नहीं है? देखिए भारत की भाषा नहीं है, इंडिया की बात की गई थी, तो मुंडारी, संथाली और डोगरी ये सभी भारत की ही भाषाएं हैं, लेकिन बोडो जो है ये नेपाल में बोली जाती है, इसलिए ऑप्शन सी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, मलयालम भाषा किस राज्य में बोली जाती है? तो मलयालम जो है ये कहाँ बोली जाती है? केरल में बोली जाती है। तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है और केरल में मलयालम बोली जाती है। Option C is the right answer. 56 question, कौन सा रंग शांति का प्रतीक है? देखिए सफेद रंग जो है उसको शांति का प्रतीक माना जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट 57 क्वेश्चन है, अगर आप किसी अनदर एग्जाम की भी तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो भी अपने आंसर आप चेक कीजिए कि 50 में से आप कितने क्वेश्चन जो है वो ठीक कर सकते हैं। मैंने आपको जनरल आइडिया दिया, 47 से ज़्यादा अगर आपके क्वेश्चन बिल्कुल सही है तब भी आपका एग्जाम जो है वो अच्छा होना चाहिए। 57 क्वेश्चन, 1975 में जब आपातकाल हुआ था, यानी कि जब इमरजेंसी लगी थी 1975 में, उस टाइम के भारत के प्रेसिडेंट कौन थे, भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो बिल्कुल इसका जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी, अली अहमद जी, ये भारत के राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट बिल्कुल देखिए आसान क्वेश्चन, भारत की राजधानी कौन सी है? ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, भारत की राजधानी है Delhi. Option C is the right answer. Next, PV Sindhu किस खेल से जुड़ी थी? PV Sindhu is associated with which sports? तो ये बैडमिंटन से जुड़े हैं, बैडमिंटन ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, कॉन्टिनेंट कौन सा है? एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा है। राइट ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन बी सही है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जो जज होते हैं वो किस एज में रिटायरमेंट लेते हैं, कौन सी एज में उनको रिटायर किया जाता है? तो 65 ईयर्स की जो है वो इनकी मैक्सिमम एज रहती है रिटायरमेंट के लिए। ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट 62, पृथ्वी कौन सी दिशा में घूमती है? अर्थ कौन सी डायरेक्शन में रोटेट करती है? पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर। तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में ही यहाँ पे बच्चों को घुमाया गया था। 62 का option C is the right answer. पश्चिम से पूर्व, वेस्ट से ईस्ट की डायरेक्शन में ये घूमती है। C is the right answer. Next, Bandipur national park is located in which state? Bandipur जो है ये आपका कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। 64 देखिए साइंस से भी क्वेश्चन पूछा गया, विटामिन के की कमी से क्या होता है? तो ब्लड क्लोटिंग में जो है एक आ, मुश्किल आ जाती है, तो रक्त जमावट में समस्या, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही था। नेक्स्ट 65 क्वेश्चन, भारत के संविधान का विचार सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया था? यहाँ पर ज्यादातर बच्चों ने गलती की है क्योंकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का नाम दिया गया था, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है option number D M N Roy. Option D जो है वो सही आंसर रहेगा। आप अपनी आंसर की जरूर चेक कीजिए। क्वेश्चन नंबर 66, किसे भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है, यानी कि father of Indian space programme? तो विक्रम साराभाई जी के योगदान से ही जो है वो एक इंडियन इंडियन जो हमारी कंट्री है उसने स्पेस में अपना कदम रखा था। तो option D Vikram Sarabhai is the right answer. Next one, Agra is situated in which bank of river? Agra किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये आपका है यमुना नदी के किनारे, यमुना नदी के किनारे, ऑप्शन डी सही आंसर है। आगरा के पास ताजमहल है, वो भी आपका यमुना नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट 68 क्वेश्चन, करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा गया था, अच्छा क्वेश्चन था बच्चों के लेवल का। जी ट्वेंटी सम्मेलन हाल ही में 2023 में, सितंबर 2023 में नई दिल्ली में आयोजित किया गया। उस समय जो फ्रांस के राष्ट्रपति भारत आए थे उनका नाम क्या था? तो उनका नाम जो था वो आपको बताना था। इनका जो सही आंसर है वो है मैक्रोन, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा, मैक्रोन, इमैनुअल मैक्रोन जो है वो सही आंसर रहेगा। विश्व की सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है? Largest civilization in the world, सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है ये आपको बताना है। तो सबसे बड़ी सभ्यता जो है वो है चीन की सभ्यता, ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। सिंधु घाटी सभ्यता जो है ये सबसे पुरानी है, और अगर सबसे बड़ी की बात की जाए तो option A China civilization is the right answer. Next question 70, NRI का मतलब क्या होता है? एनआरआई की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई थी। एनआरआई का मतलब होता है जो भारत में नहीं रहते हैं, अनिवासी भारतीय, यानी कि option B non resident Indian, option B is the right answer. Next question 71, सौरमंडल के सबसे चमकीले ग्रह का नाम बताइए। Bright brightest planet in the solar system, that is Venus, option B शुक्र is the right answer. Next 72, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले मानव कौन थे? First human go to space. Space की बात की गई है, ना कि यहां पर आपसे चंद्रमा की बात की गई है। तो यूरी गागरिन जो थे वो स्पेस में पहले गए थे पूरे वर्ल्ड के अकॉर्डिंग।
इंटरनेशनल लेवल पे अगर इंडिया की बात करें तो राकेश शर्मा जी गए थे। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे नील आर्मस्ट्रॉन्ग का भी ऑप्शन दिया है तो ये चांद पर जाने वाले पहले आदमी हैं और बज एल्ड्रिन जो है ये चांद पर जाने वाले दूसरे आदमी हैं जो कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग के ही साथ गए थे। So option B Yuri Gagarin is the right answer. Next one question, on what date the world population day is observe? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाते हैं world population day. Option B is the right answer. एक बार शेयर जरूर कर दीजिए आज की इस क्लास को, बेहतरीन क्लास आपके लिए रहने वाली है। आज RMS का पेपर कंडक्ट करवाया गया Army के द्वारा, तो काफी अच्छा पेपर बच्चों के लेवल के अकॉर्डिंग पेपर जो है वो पूछा गया था। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? गिर नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 75, तो देखिए यहाँ पे बोला गया इनमें से कौन पृथ्वी के वायुमंडल को बनाने वाले पांच परतों का हिस्सा नहीं है? तो टोटल लेयर्स कितनी होती हैं? फाइव होती हैं, जिसमें से हाइड्रोस्फीयर जो है वो कोई भी सफेयर नहीं होती है। ऑप्शन डी इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, किस शहर को अरब सागर की रानी कहते हैं? कोची को कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो देखिए लिंगराज मंदिर जो है कहाँ पर है? भुवनेश्वर में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 78 क्वेश्चन, भारत सरकार का मुखिया कौन होता है? Head of government of India. तो गवर्नमेंट बनती किससे है? एमएलए से बनती है, हमारे जितने एमपीज हैं उनसे बनती है। उनका हेड कौन है? प्रधानमंत्री, PM. Option A is the right answer. Next question 79, France के पेरिस में प्रसिद्ध मीनार का नाम क्या है? तो पेरिस में आप सभी जानते हैं फ्रांस की राजधानी है पेरिस, और पेरिस में जो है वो एक टावर है, एक मीनार है, उसका नाम क्या है? Eiffel Tower. Option A is the right answer. I hope आपके सभी क्वेश्चन जो है वो अच्छे हैं, बिल्कुल सही हों। 100 मीटर दौड़ में विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले हुसैन बोल्ट किस देश के नागरिक हैं, किस देश किस देश से संबंध रखते हैं? तो जमैका, ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, अजंता के चित्र किससे संबंधित है? अजंता जो है ये बौद्ध धर्म से रिलेट करते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं? देखिए जीके के क्वेश्चन में हल्का सा मैथ की फॉर्म पूछी गई थी, तो एक घंटे का मतलब है 60 मिनट, और 60 मिनट में एक एक करके इंटू सिक्सटी करेंगे तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी कितने? 3600, तो 3600 इसका राइट आंसर था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट, 83 क्वेश्चन, बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जानते हैं? जब बांग्लादेश में हमारी पवित्र नदी गंगा एंटर कर जाती है तो बांग्लादेश में उसका कुछ अन्य नाम है जो कि नाम है पद्मा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 84, देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाया था, ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था, बच्चों के लेवल से नहीं था ये। दयानंद सरस्वती जी ने किसकी स्थापना की थी? तो आर्य समाज की स्थापना की थी। ऑप्शन ए सही है। अभी तक जैसे क्वेश्चन ज्यादातर पूछे जाते थे तो <clears throat> वहां पे ये उल्टा पूछा जाता था कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी। इस बार थोड़ा सा रिवर्स ऑर्डर में पूछा गया था। नेक्स्ट 85 क्वेश्चन, दाद एक बीमारी है यानी कि रिंग वॉर्म जो है वो किसकी वजह से होती है? तो फंगस की वजह से होती है। Option D is the right answer. Bharat की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? Kiran Bedi. Option B is the right answer. International Yoga day, देखिए अगर आप RMS के एग्जाम के बारे में सोच रहे हैं तो इसी तरीके का जीके हर साल आपके क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है। देखिए इंटरनेशनल डे फिर से पूछा गया, अभी यहाँ पे हमने पॉपुलेशन डे की बात की, उसके बाद देखिए योगा डे आ गया, उसके बाद भी आपसे कुछ क्वेश्चन जो है वो डेज से जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो इंटरनेशनल योग डे जो है वो 21 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट 88 क्वेश्चन, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर है जहां पे चतुर्भुज रोड नेटवर्क नहीं है? गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रोड नेटवर्क नहीं है तो वो है चंडीगढ़। कोलकाता, मुंबई, नई दिल्ली में है, चंडीगढ़ हैदराबाद में ये नहीं है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। रविंद्रनाथ टैगोर जी का उपनाम क्या था? तो इनको गुरुदेव के नाम से सभी जानते थे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। जनगण मन इनके द्वारा लिखा गया है, गीतांजलि की पुस्तक से लिखा गया है। रविंद्रनाथ टैगोर जी को आप एक रट्टा मान के चलें क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बड़े सारे बनेंगे। इन्होंने भारत का राष्ट्रगान लिखा है जनगण मन 1913 में इनको भारत का पहला नोबेल प्राइज जो है वो मिला है, और वो इनको मिला है किसके लिए? गीतांजलि के लिए। ये भी आप चीज जो है वो यहाँ पे ध्यान रखें, लिटरेचर के लिए इनको मिला है, साहित्य के लिए गीतांजलि पुस्तक से लिया गया। और हमारे भारत के जनगण मन को गाने के लिए जो है वो टोटल बावन सेकंड का समय लगता है। इन्होंने भारत के साथ साथ बांग्लादेश का भी राष्ट्रगान लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन 90, सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो वो है प्रशांत महासागर, पैसिफिक। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। मैं इसको याद करने के लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक बताना चाहता हूँ। देखिए महासागर का मतलब है समुद्र। अगर हम समुद्र में जाना चाहते हैं तो सबसे ज्यादा क्या चाहिए हमारे पास? पैसा होना चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैसा, पी ए आई एस ए। हम समुद्र में तभी जा सकते हैं ना, देखिए आजकल क्या है, हम बस में आसानी से सफ़र कर सकते हैं, हवाई जहाज़ में भी सफ़र कर सकते हैं, लेकिन समुद्र में सफ़र करने के लिए ज़्यादा पैसा चाहिए। तो देखिए पी से बनता है पैसिफिक, फिर ये ए से आपकी आई से, एस से और ए से, ये आपकी फुल फॉर्म बनती है। तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ इसको। तो देखिए इसकी जो यहाँ पे फुल फॉर्म बनती है, पी से जो है वो आपका बनता है पैसिफिक जो सबसे बड़ा है, उससे छोटा ए से आपका बन जाएगा अटलांटिक, उसके बाद आई से बन जाएगा इंडियन ओशियन, उसके बाद एस से जो है वो आपका साउथर्न है और उसके बाद है आर्कटिक। तो ये आपके टोटल क्या बन गए, पैसा। आपकी एक ट्रिक बन जाती है, यहाँ से आप सबसे बड़े महासागरों के नाम याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, दुनिया की सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? गेटवे ऑफ इंडिया है आपका मुंबई में, और इंडिया गेट कहाँ है? इंडिया गेट है आपका दिल्ली में, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए एक बार फिर से डेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, मदर्स डे किस दिन मनाया जाता है? थोड़ा सा टफ क्वेश्चन जो था ये आपसे पूछा गया था। मदर्स डे जो है वो सेकंड संडे ऑफ मे को जो है वो मनाते हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर। मोतियाबिंद किस अंग की बीमारी है? तो मोतियाबिंद जो है वो ये किससे जुड़ी है? आंखों से जुड़ी बीमारी है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95, एक पेड़ की आयु किसके द्वारा निर्धारित की जा सकती है? पेड़ की आयु जो है वो उसके जो रिंग्स होते हैं वहां से हम उसको जो है वो निर्धारित कर सकते हैं कि पेड़ कितना पुराना है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 96, मानचित्र बनाने के विज्ञान को क्या कहते हैं? यानी कि जो मैप बनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? तो cartography, option A is the right answer. Next question फिर से टफ लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था। दो आपको यहाँ पे बात की गई है ऐसे वैज्ञानिक का नाम बताना है जिनको दो नोबल, नोबेल पुरस्कार मिले हैं, ठीक है। तो देखिए वहां पे भी थोड़ा सा कंफ्लिक्ट क्या डाल दिया कि अगर दो मिले हैं तो उसमें से एक जो होगा वो तो साइंस से रिलेटेड ही होगा क्योंकि वो क्या है, वैज्ञानिक है तो साइंस से जुड़ा होगा, लेकिन दूसरा जो है वो किसमें जुड़, किसमें मिला होना चाहिए, शांति के लिए। किसमें दिया जाना चाहिए, शांति के लिए, पीस के लिए जो है वो उनको मिला होना चाहिए। देखिए उनका नाम है लीनस पॉलिंग। मैडम क्यूरी जो है एकमात्र ऐसी महिला है जिनको दो नोबेल पुरस्कार मिले हैं, वो भी साइंस में ही। लेकिन लिनस पॉलिंग जो है वो ऐसे साइंटिस्ट हैं जिनको दो नोबेल प्राइज तो मिले, लेकिन एक मिला साइंस के क्षेत्र में और दूसरा मिला शांति के लिए। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, भारत का सबसे बड़ा वन क्षेत्र कहाँ पर है? तो सबसे ज्यादा वन पाए जाते हैं एमपी में, ऑप्शन सी सही आंसर है। डिब्रूगढ़ कहाँ है? डिब्रूगढ़ रेलवे स्टेशन आपने सुना होगा, डिब्रूगढ़ में आपका जो है वो राष्ट्रीय उद्यान भी है। तो ये है आपका कहाँ पे, असम में है। यहाँ पे यह चाय जो है डिब्रूगढ़ की काफ़ी फेमस है। ऑप्शन ए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन था हंड्रेड क्वेश्चन आज के इस पेपर का जीके के सेक्शन का। तो ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है, यानी कि स्टडी ऑफ यूनिवर्स जो है वो क्या कहता है, तो कॉस्मोलॉजी के नाम से हम उसको जानते हैं। ऑप्शन बी इसका सही आंसर था। तो अभी तक हमने टोटल 50 क्वेश्चन जीके के सेक्शन के डिस्कस कर लिए। जल्द ही मैं इंटेलिजेंस और मैथ और उसके साथ साथ इंग्लिश का भी एक कंप्लीट आंसर की आपके सामने मैं लेके आऊँगा। एक बार वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए और आप अपने आंसर ज़रूर चेक कीजिए, कमेंट कीजिए कि कितने आपके आंसर यहाँ पे सही हैं। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा। तब तक के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।